हेलो गाइस, मैं अंकुर आप सभी का स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। इस वीडियो में गाइस हम बात करने वाले हैं दो IPOs के बारे में। एक तो जूनिपर होटल जो कि कल क्लोज होने वाला है, तो हम इस वीडियो में जानेंगे क्या इस IPO में लगाना सेफ होगा नहीं होगा, या फिर इस IPO को हम पूरी तरीके से इग्नोर कर दें। जुनिपर होटल्स में क्या है प्रॉब्लम्स वो भी आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। लेटेस्ट ग्रे मार्केट प्रीमियम और साथ में लेटेस्ट जो सब्सक्रिप्शन डेटा है वो भी आपके साथ साझा करने वाला हूं। इसके साथ गाइस मैं कंपैरिजन करने वाला हूं छोटा सा GPT Healthcare लिमिटेड के साथ कि इन दोनों में से कौन सा बेहतर रहने वाला है, क्या दोनों को इग्नोर करना है या किसी एक को प्रायोरिटी पर रखना है। साथ में इसका भी ग्रे मार्केट प्रीमियम और सब्सक्रिप्शन डिटेल आपके साथ साझा करूंगा। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि आपको सारी जानकारी सही से समझ में आ सके और आप इस दी हुई जानकारी का फायदा उठा के अपने लिए एक सेफ डिसीजन बना सको। गाइस एक चीज का ध्यान इस वीडियो में आपको देना है कि जीपीटी हेल्थ केयर का डिटेल रिव्यू हमने थोड़ी देर पहले ही किया है, चैनल पे डाल दिया है, इसका जाके आप देख लेना। इस वीडियो में हम इसके बारे में डिटेल में चर्चा नहीं करेंगे। उसके साथ गाइस जूनिपर होटल्स का भी यहाँ पे हम शॉर्ट में बात करेंगे। अगर जो आपको कोई कंफ्यूजन है तो डिटेल रिव्यू वीडियो आप देख लोगे तो समझ जाओगे क्लियरली कि मैं कहना क्या चाहता हूं और क्या प्रॉब्लम्स है, क्या बेनिफिट्स है। ठीक है, तो एक बार डिटेल रिव्यू वीडियो जरूर देखना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आपने कहीं पहले देखा होगा, उसे बेहतर तरीके से मैंने बता रखा है इन दोनों के बारे में। और ये तो जरूर जाकर देखना जीपीटी हेल्थ केयर का ये डिटेल रिव्यू वाला वीडियो। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। पहले नंबर पर हम डिस्कस कर लेते हैं Juniper Hotels Limited IPO के बारे में। ठीक है, यहाँ पे गाइस IPO 21 को ओपन हुआ था, 23 को क्लोज होने वाला है, यानी कल इसकी लास्ट डेट है। ठीक है, अगर जो आप 23 को वीडियो देख रहे हो तो भी आप पे काम किया ये। 26 को इसका अलॉटमेंट डेट, 28 को इसकी लिस्टिंग डेट रहने वाली है। स्टैंडर्ड फेस वैल्यू पे 360 इसका प्राइस बैंड रखा गया है। 1800 करोड़ का IPO का साइज है जो कि पूरा का पूरा फ्रेश इशू है और ये एक पॉजिटिव बात है। यहाँ पे गाइस केफिनटेक इसका रजिस्ट्रार और 10% कोटा रिटेलर्स के लिए रखा गया है, इस बात का ध्यान भी आपको रखना है। कंपनी का जो बिजनेस है वो होटल से रिलेटेड है। अभी रिसेंटली आपको the park hotels याद होगा, उससे प्राइस बैंड सस्ता रखा गया है। उस कंपनी से कंपेरिजन करो, पीयर से भी कंपेरिजन करोगे तो प्राइस बैंड ठीक रखा गया है। लेकिन गाइस जूनिपर होटल्स लॉस बनाने वाली कंपनी है और इसका जो लॉस है वो हमें कम होता दिखा था, लेकिन अभी छह महीने का डेटा देखोगे तो ये लॉस बढ़ता दिख रहा है। इसके साथ गाइस बोरिंग इसके ऊपर काफी अच्छी खासी है। ठीक है, अट्ठारह सौ करोड़ उठा रहे हैं, उसमें से कुछ बोरिंग चुकाने वाले हैं और बाकी यूज में लेने वाले हैं, लेकिन बोरिंग फिर भी एक बहुत बड़ा सिरदर्द है यहाँ पे। तो गाइस बोरोइंग की वजह से और जो कंपनी का प्रॉफिट है उसकी वजह से इस IPO में रिस्क फैक्टर रह जाने वाला है और यही सेम मार्केट में दूसरे लोग भी समझ रहे हैं। गाइस इसका ये सब्सक्रिप्शन डेटा है जो कि हम न्यूज़ चैनल पे हमेशा शेयर करते हैं हर एक IPO का। तो अगर जो आपने नहीं ज्वाइन किया है न्यूज़ चैनल तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाने वाला है, जरूर ज्वाइन कर लेना ताकि आपको IPO का GMP, subscription data, important news market की मिल सके टाइम टू टाइम। ठीक है, तो जुनिपर होटल्स का जो सब्सक्रिप्शन डेटा है वो 0.23 टाइम सेकंड डे की क्लोजिंग तक देखने को मिल रहा है। रिटेलर्स ने 0.87 टाइम, एनआईज ने 0.14 टाइम कर दिया है और दो से दस लाख के ट्रेडिंग 0.16 टाइम। क्यूआईबीज ने यहाँ पे इंटरेस्ट नहीं दिखाया, बहुत थोड़ा सा पैसा डाला 0.06 टाइम। तो इस जुनिपर होटल्स में देखो रिस्क फैक्टर तो रह ही जाता है। रिस्क फैक्टर क्या रह जाता है, दोनों चीजें मैंने आपको बताई थी। अगर जो इस IPO के साइज के हिसाब से देखोगे ना तो IPO का सब्सक्रिप्शन डेटा एटलीस्ट भाई कम से कम 20-25 गुना सब्सक्राइब तो होना चाहिए टोटल, अगर जो बात करें कलेक्टिवली क्यूआईबीज के रिटेलर्स की, तो नहीं तो फिर IPO में बुरी हालत होने वाली है। छोटी मोटी लिस्टिंग इन मिल सकते हैं अगर जो जिस दिन लिस्टिंग हो उस दिन मार्केट पॉजिटिव रहा या थोड़े से बुलिश देखने को मिले, नहीं तो फिर ये IPO में लॉस के काफ़ी हाई चांसेस रहने वाले हैं। तो मुझे लगता है इस IPO में लगाने से पहले हमें थोड़ा सा वेट करना चाहिए और दो ढाई बजे तीन बजे के बाद एक बार डिसीजन लेना चाहिए कि भाई सब्सक्रिप्शन डेटा इतना हुआ कि नहीं हुआ। ठीक है, अगर यहीं पे जुनिपर के साथ हम कंपैरिजन करें दूसरे वाले IPO को जिसका नाम है GPT Healthcare, तो गाइस उसके बारे में बताने से पहले आपको बता दूं कि डिस्क्रिप्शन में इस चैनल का भी लिंक है, नंबर एक पे ज्वाइन कर लो, देख लो आपने आज क्या मिस किया। बहुत ही बढ़िया यहाँ पे 200 पॉइंट तक का बैंक निफ्टी अगेन, कई सारे इंट्राडे लेवल, इसके पहले देख लो कई सारे इंट्राडे लेवल, यहाँ पे 440 पॉइंट तक का बैंक निफ्टी में गेन, यहाँ पे देख लो स्टॉप लॉस भी हिट हुआ, उसके बाद रिकवरी में करीब 130 पॉइंट अगेन, कई सारे इंट्राडे लेवल और रेगुलरली आपको जैकपॉट कॉल देने को मिल जाती है आपके सामने स्क्रीन पे आप देख सकते हो, और अलग अलग ठीक है कैटेगरी में जैसे निफ्टी में bank Nifty, stock option, intraday में swing call, positional call, learning के लिए audio support, tech support, chart level और बहुत सारी चीजें। तो नंबर एक पे इसका लिंक है, नंबर दो पे न्यूज चैनल का और नंबर तीन पे Instagram का, ज्वाइन करना मत भूलना, सारे आपके काम के हैं। तो हम गए जीपीटी ग्रुप की बात करें तो इस IPO का जो डेट है वो आपके सामने है, 22 को ये ओपन हुआ है, 26 को क्लोज होगा, बीच में सैटरडे संडे आ गया, 27 को अलॉटमेंट डेट, लिस्टिंग डेट 29 को है और स्टैंडर्ड फेस वैल्यू पे 186 प्राइस बैंड रखा गया है। इसका डिटेल रिव्यू आप देखोगे तो बाकी सारी चीजें आपको सामने आई जाने वाली है। इसका जो सब्सक्रिप्शन डेटा है वो 0.37 टाइम हुआ है, रिटेलर्स ने 0.66 टाइम और एनआईज ने 0.18 टाइम कर दिया है। अगर जो यहाँ पे आप नंबर्स में कंपेरिजन करो ना तो गाइस यहाँ पे 0.37 आपको देखने को मिल तो रहा है, बट एक्चुअल में साइज इसका छोटा है, करीब 525 करोड़ का और पिछले IPO का 1800 करोड़ का। तो यहाँ पे इस नंबर्स पे मत जाओ, पैसे पे सब्सक्रिप्शन होता है। तो अभी GPT Healthcare में देखो टाइम है तो डिसीजन आप ले सकते हो, लेकिन इन दोनों में अगर जो कंपैरिजन करें तो जीपीटी थोड़ा सा ज्यादा सेफ हो जाता है, जीपीटी में थोड़े से ज्यादा चांसेस हैं लिस्टिंग गेन मिलने के पिछले IPO कंपैरिजन में, ठीक है, क्योंकि उस IPO में जो प्रॉब्लम्स थी वो मैंने आपके साथ बता ही दी है। तो अगर जो वो IPO उतना सब्सक्रिप्शन नहीं होता है, उस सब्सक्रिप्शन पॉइंट तक नहीं पहुंचता है, एक बार मैं कल के दिन आपको एक और वीडियो के थ्रू या टेलीग्राम पे बता दूंगा मैं जुनिपर होटल्स के बारे में ढाई बजे, दो बजे, ढाई बजे के आसपास क्या करना चाहिए, ठीक है। लेकिन वो IPO कहीं ना कहीं रिस्की है और ये GPT Healthcare उससे थोड़ा सा बेहतर है। अगर जो हम यहाँ पे अलॉटमेंट चांसेस की बात करें तो भाई अलॉटमेंट चांसेस उस IPO में ज़्यादा रहने वाले हैं, उसका साइज बड़ा है, बट अलॉटमेंट लेके क्या ही करेंगे अगर जो हमें गेन ना मिला तो, ठीक है। तो यहाँ पे इस दोनों का मैंने आपको बता दिया है। अब आप बताओ कि आप किस IPO में अप्लाई करना चाहते हो, या फिर GPT Healthcare या जुनिपर होटल्स में, दोनों में से किस में आपने अप्लाई कर दिया है। करंट में इन दोनों ग्रे मार्केट की बात करें तो जीपीटी का जो करंट में ग्रे मार्केट में है वो हमें करीब 25 से 30 रुपए निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से अराउंड 15-16% गेन होता है। और अगर यहाँ पे जुनिपर की बात करें तो जुनिपर में हमें दो तीन रुपए गेन निकलता दिख रहा है, जिसके हिसाब से करीब एक परसेंट गेन होता है। और अगर जो सब्सक्रिप्शन रेट अच्छा नहीं हुआ तो नेगेटिव में भी जाता हुआ देख सकता है। जूनिपर की बात कर रहा हूँ, ठीक है, एक परसेंट का गेन। तो यहाँ पे मैंने आपको दोनों चीजें बता दी हैं। अब आपका डिसीजन जो है कमेंट करके बताना जरूर, साथ में वीडियो को लाइक करके चैनल को सपोर्ट जरूर दिखाना सब्सक्राइब करके। मिलते हैं अगली वीडियो में, करते रहिए। Thank you watching guys, please stay healthy, stay wealthy and bye bye for now.